जय हिंद, मैं niraj mehta, स्वागत है आप सभी का आज के एक नई वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आप Bihar Police Constable भर्ती दो हज़ार उनतीस के लिए फॉर्म फिलअप करते हैं, लेकिन अगर आपका जैसे date of birth, father's, mother's नाम कोई गलत हो जाता है तो इसमें सुधार का कोई ऑप्शन ही नहीं है, तो वैसी स्थिति में आप जो है कैंसिल किस प्रकार से फॉर्म को करेंगे। क्योंकि जब आप इसका नोटिफिकेशन पढ़ेंगे तो यहाँ पे देखेंगे साफ साफ बताया कि अगर गलत होता है तो गलत करने के बाद जो है रद्द करना, नया आवेदन करने की प्रक्रिया, मतलब किसी प्रकार का अगर आपका गलत हो जाता है सबमिट करने के बाद आपको पता चलता है, तो वैसी स्थिति में आपको क्या करना होगा, कैंसिल का प्रावधान है। लेकिन अगर आप जो का जो पहले जो किया गया भुगतान वो वापस नहीं होगा और आवेदन नए आवेदन के लिए जो पुनः आपको आवेदन शुल्क देना होगा, ठीक ना। तो आवेदन शुल्क जो है पुनः से जो है आपको देना होगा, ऐसा जो यहाँ पे बताया गया। तो इसके लिए जो है सबसे पहले आपको जो Official website पे आ जाना है सी एस बी सी की। यहाँ पे आने के बाद आपको जो है इस वाले लिंक पे यहाँ पे क्लिक करना होगा, apply online for the post of constable. यहाँ पे क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पेज आपका कुछ इस प्रकार से शो करेगा। यहाँ से नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, न्यू है तो रजिस्ट्रेशन यहाँ से करेंगे। अगर आप, आपका गलती हो चुका है या फिर आप जो है फॉर्म को फिल करना चाहते हैं, रजिस्ट्रेशन हो गया तो यहाँ पे आपको फिल एप्लीकेशन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज आपका यहाँ पे आएगा, आपको रजिस्ट्रेशन आईडी या फिर मोबाइल नंबर दोनों में से कोई एक ही आपको फिल करना होगा। मोबाइल नंबर यहाँ पे देंगे, अपना डेट ऑफ बर्थ अपने अनुसार यहाँ पे फिल करेंगे और फिल करने के बाद जो है आपको यहाँ पे जो भी आपका ईयर रहे वो सिलेक्ट करेंगे, इस कैप्चर को यहाँ पे फिल करेंगे और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप जो है लॉगिन हो जाएंगे कुछ इस प्रकार से। और यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन नंबर देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे एडिट करने का कोई भी प्रावधान नहीं है, कोई भी जो यहाँ पे ऑप्शन नहीं है। लेकिन आपका जो पूरी तरह का सबमिट हो चुका है, लेकिन आपका कोई ज़्यादा चीज़ गलत है और हो सकता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय आपको रद्द कर दे या फिर जो है आपका हो सकता है आने वाले समय में आपका क्वालिफाइड हो जाते हैं, लेकिन फिर आपको डर है कि आपका जो है रिजेक्ट भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, क्योंकि एडिट करने के यहाँ पे ऑप्शन नहीं है, क्योंकि आपका जो भी फॉर्म के अनुसार ही आपका डॉक्यूमेंट का जो है चेक किया जाएगा। तो वैसे में आपको जो है यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है कैंसिल application Form का, तो आपको कैंसिल application Form के ऊपर पे क्लिक करके फॉर्म को कैंसिल कर देना है। उसके बाद जो थोड़ा देर बाद एक से डेढ़ दो घंटा के बाद जो है, या हो सके तो नेक्स्ट डे ही आपको जो फिर से जो है आपको न्यू तरीका से जो है आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, फिर से जो आपको पेमेंट देना होगा और पहले का जो पेमेंट था वो आपका वापस नहीं किया जाएगा। रजिस्ट्रेशन करेंगे, फॉर्म फिलअप करेंगे और इस बार जब करेंगे तो आप जो है सुधार करके करेंगे ताकि आगे का जो है कोई भी चीज़ आपका गलत ना हो। तो इस प्रकार से आप अपना रजिस्ट्रेशन को कैंसिल कर सकते हैं और दोबारा से फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। उम्मीद है कि आप सबको समझ आ गया होगा और वीडियो भी अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू सो मच। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।